करने वाले हैं कैसे आप credit card का यूज़ करके अपने खाते में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं या किसी और के खाते में भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूं कैसे आप credit card का यूज़ करके आप किसी के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों होता क्या है, जैसे आप credit card का यूज़ तो आप करते हैं लेकिन आप किसी के खाते में पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। लेकिन PhonePe के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कैसे आप credit card का यूज़ करके अपने खाते में या किसी दूसरे के पार्टी के खाते में आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास PhonePe अकाउंट होना चाहिए। यदि आपके पास PhonePe नहीं है तो आप इसको डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से और इस पर आप रजिस्ट्रेशन कर लें। आप जैसी रजिस्ट्रेशन इस पर कर लेते हैं दोस्तों तो यहाँ पर एक नया ऑप्शन आया है रेंट पेमेंट के नाम से। यह नया ऑप्शन PhonePe पर अभी 2022 में ही ऐड किया गया है। आप हम इस अब हम इस पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों। इसमें होता क्या है रेंट पेमेंट, रेंट पेमेंट यानी आप जहाँ पर किसी के यहाँ किराए से रहते हैं तो आपको रेंट पेमेंट करना होता है, चाहे घर हो या ऑफिस, उसका पेमेंट के लिए यहाँ पर इन्होंने credit card का ऑप्शन दे दिया है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पर जैसी रेंट पेमेंट पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह से पेज आपके सामने दिखाई देगा। इस पर आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर दें। जैसे आप स्टार्ट क्लिक कर देते हैं दोस्तों तो यहाँ पे हमें रेंट अमाउंट डालना होता है। दोस्तों एक बात बता दूं, आपको कम से कम एक हज़ार रुपये यहाँ पर फिल करना होगा। आप एक हज़ार से ज़्यादा कितना भी कर सकते हैं, लेकिन एक हज़ार से कम नहीं नहीं होना चाहिए। चलिए दोस्तों हम यहाँ पे कर देते हैं, आ, मैं पाँच हज़ार रुपये अपने खाते में ट्रांसफ़र करवाना करना चाहता हूँ credit card का। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर रेंट अमाउंट डाल दिया है। ठीक है, इसके बाद जो भी प्रॉपर्टी नेम है उसको आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं। हो सकता है आपका वो जेन्युइन हो या फिर आप कुछ भी यहाँ पर डाल सकते हैं, इतना ख़ास नहीं है। चलिए मैं नाम डाल देता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर सेव कर लेते हैं होम या ऑफिस। ठीक है, जो भी आपको सेव करना हो वो आप यहाँ पे सेव कर लें। सेव करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। इसके बाद दोस्तों जो प्रॉपर्टी नेम है उसका जो मालिक है उसका नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा। यहाँ पर दोस्तों आप अपना नाम भी लिख सकते हैं क्योंकि आप अपने खाते में पैसे ट्रांसफ़र करना करना चाह रहे हैं। चलिए दोस्तों हम वो भी हम कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आता है पे टू लैंडलॉर्ड्स अकाउंट। आप उसके bank account के माध्यम से उसके खाते में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर उसकी यूपीआई आईडी का यूज़ करते हुए उसके खाते में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। हम यहाँ पर bank account को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमें उसका अकाउंट यहाँ पे अपने, हो सकता है आपके पास PhonePe आपने पहले ही उस अकाउंट को सेव करके रखा हो। यदि आपके पास अकाउंट सेव नहीं है तो आप यहाँ पे प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर दें। आप जैसे ही प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे अकाउंट नंबर आपको बनना होगा। जिसके भी खाते में आप पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसका अकाउंट नंबर, भरना होगा, चाहे वह अपना खाता हो, यदि अपने खाते में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो अपनी जानकारी यहाँ पर भर दें। ठीक है दोस्तों, मैं इनको भर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर डिटेल भर ली है। मैंने उस मैंने अकाउंट नंबर जो कि मेरा है वो मैंने यहाँ पे भर लिया है। उसके बाद आईएफएससी कोड भर लिया है और मेरा नाम यहाँ पे मैंने लिख दिया है। इसके बाद हम कन्फर्म पर क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब जैसे ही कन्फर्म पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों तो कुछ इस तरह से आपका पेज यहाँ पर खुल जाएगा। यहाँ पर जो लैंडलॉर्ड नेम है अंकित, यानी मेरे खाते में ट्रांसफ़र करना है पैसे, तो मैंने वो यहाँ पर नाम लिखा हुआ है मेरा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर उसका मेरा अकाउंट शो हो रहा है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे पेमेंट मोड आपको सिलेक्ट करना होता है। यहाँ पे दो ऑप्शन दिए गए होते हैं, यदि आप यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो यूपीआई के माध्यम से, यदि आप credit card का यूज़ करके पेमेंट करना चाहते हैं तो credit card का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर दें। जैसे आप पेमेंट पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों तो कुछ इस तरह से आपका जो है पेमेंट पेज यहाँ पर खुल जाएगा। इसमें आपको credit card की डिटेल यहाँ पे भरनी होगी। इसमें आपका credit card का नंबर, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक्सपायरी डेट यहाँ पे फिल करनी होगी। इसके बाद सीवीवी नंबर, आप ऐसी सब चीज़ों को भर देते हैं दोस्तों तो यहाँ पर पे रेंट का ऑप्शन आ जाएगा। चलिए मैं अपनी डिटेल भर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर credit card की डिटेल यहाँ पे भर दी है। इसके बाद यहाँ पर और दोस्तों ऑप्शन आ रहा है पे रेंट का। एक बात आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर सौ रुपये चार्ज मुझसे लिए जा रहा है पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करने के। ठीक है दोस्तों, यदि मैं एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करता हूँ तो मुझसे यहाँ पर बीस रुपये चार्ज लिए जा रहे थे। यदि दस हज़ार करता हूँ तो मुझे दो सौ रुपये, यानी दो परसेंट मुझे यहाँ पर चार्ज देना होगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद पे रेंट पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप पे रेंट पे क्लिक करते हैं तो आपके आपके नंबर पे ओटीपी भेजा भेजा जाएगा, जिस पे credit card आपका रजिस्टर्ड है, वो आप ओटीपी फिल कर देंगे और आपका पेमेंट हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी Subscribe करें और हमसे जुड़े रहें। मैं और भी ऐसी वीडियो लाता रहूँगा। एक बार फिर आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।